लबसकास वागत है आप सबी का हमारी बेहत खास पेशकर जिसको हम कहते हैं यूर्स्टॉक मैं हूँ आपके साथ कवता थपलियाल अंच फिल्वार और पूजात रुपाथी हमारे साथ जुर गई हैं जो हम तीनों मिलकर एक घंटे आपके तमाम स्टॉक स्पेसिफिक सवालो के जवाब दे शो की शुरुआत करें उससे पहले एटीनों स्वादेश और यॉर्स्टॉक की पूरी टीम की तरफ से आप सब ही को रक्षा बंदन की ठेरो शुप काम ना है और मेरे ख्याल से भद्रा काल लगा हुआ है इसलिए देड़ बजे के बाद के आस पास जो है रा तो मेरे ख्याल से अगर बहन बड़ी है तो अपने भाई को जो की छोटा है उसे भी इसी भी इस तरह के रक्षा सुत्र दे सकती है तो आज शो में बहुत कुछ होने वाला है और लेकिन यॉर्स्टॉक में आप भी भागेदारी जो है वो ले सकते हैं इस खास मौके को शु या आप चाहते हैं तो वाटसाप के जरीए भी अपने सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं और सोशल मीडिया के मौके पर सोशल मीडिया पर क्योंकि अगर आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं तो आप खासरों से यूट्यूब पर अपने सवाल कॉमेंट बॉक्स में छोड़ स सवागत है इस खास पेशकश में और आप दोनों के पास में आऊं और बाजार को लेकर और रक्षा बंदन के मौके पर लेकर आपके त्योहारी गिफ्ट्स क्या हो सकते हैं अपनी बेहनों को ये सवाल पूछू उससे पहले बाजार का एक चेक लेते हैं जट पर जहां पर ह 2450 के आसपास के लेवल्स हैं और एक दाइरे में घूमता हुआ दिखाए दे रहा है निफ्टी की अगर हम बात करें लेकिन देखना होगा कि 24550 के लेवल के आगे और ये कितना अब जाता है या टिका रहता है आज का सेशन काफी अक्टिव लेकिन मिट के आप स्मॉल कैप स्टॉक्स में आज की सतरह में आक्षिन दिखाए दे रहा है स्टॉक्स पेसिफिक मूव्मेंट बहुत जादा है हम डिफेंस टॉक्स की बात करें रेल स्टॉक्स की बात करें और क्यूंकि अब ट्रिगर हम देख रहे हैं एक तरहां से अतिमाही नुतिजों के खतम हो चु हैं तेजस आपके पास आओंगी सबसे पहले आप क्लिए नमस्कार और रक्षा बंदन रहा था, चौबीस एर का बेस था और चौबीस चार्सों का रहिस्टन्स था, फ्राइडे के सत्र में हमने देखा कि एक फ्रेश ब्रेकाउट आया था निफ्टी ने और एक शांदार हमने रैली देखी थी निफ्टी में, आज हलकी सी मुनाफ़ा वसुली देख रही है, साड चार्स ट्रक्चर काफी अच्छा बन गया है, इमीजेट बेसिस पे जो सपोर्ट बैट रहा है निफ्टी में, वो 24-500 के करीबन बैट रहा है, और जो बेज अभी रहेगा निफ्टी में, वो रहेगा 24-350 के करीबन, और अगर रेजिस्टन्स की बात करें, तो इमीजेट तो यह है सला निफ्टी पर आपके लिए, लेकिन चलिए अब सवाल जवाब का स्रिसला भी शुरू करते हैं, और वाटसाप पर हमें पहला सवाल आया है, विनूत कुमार जी का, इन्होंने सवाल पूछा है, दीपक फर्टिलाइजर पर 200 शेर्स, 400 की खरीद है, इनकी काफ थाक से जादा का मुनाफ़ा इन्हें इस स्टॉक में हो रहा है, चलिए अब एक्सपर्ट से भी सवाल पूछ लेते हैं, सुमिर जी क्या सला होगी आपकी दीपक फर्टिलाइजर पर शांदार गेन है, अभी और तेजी के लिए रुखना चाहिए इन्हें, तो बिल्कुल पॉटम का एक रिजिस्टेंस था, एक अजर पचास के करीबन वहां से थोड़ा सा यहां पे प्रॉफिट बुकिंग आया हुआ है, लेकिन ओवराल स्ट्रक्चर देखेंगे तो अभी भी पॉजिटिव है, हमारी यहां पे सला बिल्कुल इनको बने रहने की रहेगी, एज तो यहां पे बिल्कुल बने रहने की इसला रहेगी, जिस तरह से हमने बोला कि टाइम फ्रेम जो रहेगा, वो करीबन तीन से छे महीने एकर रहेगे। शेर भी बहुत गिर गया, लगवग 22 परसेंट का, और दूसरा सरफ PNB का मैंने लिया हुआ था, उसके भी लगवग सा 17-18 परसेंट गिर गया है, तो थोड़ा सर अगर बताए कि आगे इन शेर का क्या हो सकता है, तो उसी साथ से डिसिशन ले सकते हैं। मुझे से एक बर यह रीक अन्सरम करना है कि इनका होल्डिंग पीरेट क्या है, तो उस तरह से हम फिर। मनियक जी, आपका होल्डिंग पीरेट के आप कितने समय ता किसे होल्ड कनन देख रहे हैं। सर, पी एन भी का तो मैंने जो होल्डिंग पीरेट सोचा था, तीन मेन हो तो सर पार हो गया है, क्योंकि जो मार्केट क्रेस वा वो तो गिरी गया है। तो अभी तो बस डिकवरी मोड के लिए बैठा हूँ, एन एस्टरल का भी मुझे पता रहे हैं, नहीं चल पा रहा है, वो भी लग रहा है, साथ दूसरी लाइन में जा रहा है, तो थोड़ा सा, इसलिए होल्डिंग पीरेट तो एक का तो पार हो गया है, दूसरा का तो मैं मैं सोचा तो अक्टोबर तक मैं होल्ड करूँगा, नहीं स्थिती थोड़ा ठीक नहीं लग रहा है, जी सुमें जी तो होल्डिंग पीरेट अल्मूज समझ जाए कि खतम ही हो चुका है, बस अभी यहां पर उमीद की जा रहे है, कि यहां से क्या कुछ रिवर्सल आ सकता है कुछ लेवल नजर आ रहे हैं, जहां से थोड़ा कुछ पॉजिटिविटी एक्सपे की जा सकती है, देगे सबसे पहले तो एस्ट्रल की बात होगी, तो 2400 के करीवन इनकी एंट्री लेवल है, जो यहां पर वीसेंट टॉप बना था, वो था 2430 के करीवन, और अगर आप द कोई भी संकेत नहीं है, अगर आप देखेंगे तो continue fall आया है 1800 तक की लेवल, अगर आप यहां पर देखेंगे तो 1800 से 1850 का जो जो जोन है, वो एक weekly support है, तो यहां पर दोनों सीनारियों से wait and watch कीजिए, अगर 1800 के नीचे, यहां पर अगर आपको daily में दो sessions close मिल रहे हैं, तो पिर बिलकुल आप यहां पर अपना बुक की थिये loss को और exit कर दीजिए, यही सला रहेगी, क्योंकि as of now technically कोई भी rebound का हमें यहां पर संकेत नहीं मिल रहा है, दूसरा stock आपने discuss किया था, PNB का, तो देखें, PNB compare करेंगे अगर एस्टरल से, तो यहां पर फिर भी एक support ले ले रहा है, एक positive divergence बना है, आप लेकेंगे तो पितले दो दिन से आप 200 moving average का support ले रहा है, लेकिन जो low बनाता 4th of June का जो budget candle हम जिसे बोलते हैं, वो 110 के करीबन यहां पर support बनाता, तो stock अगर यहां पर 110 के नीचे closing दे रहा है, तो फिर हमें लग रहा है कि यहां पर भी एक profit booking आ सकती है, till the levels of 98, तो फिर आप इसी तरह से अपना stop loss maintain कीजिए और कड़े रही है, अगर यहां पर rebound आ रहा है PNB का, तो 120 और 125 यह दो लेवल तक stock rebound कर सकता है, जहां पर आप exit कर सकते हैं, शलिए तो यही तमाम stocks पर आपको सलहा दी जारी है, वाट्साप के जरिए विक्रम सिंग का सवाल हम लेंगे और तेजस राजस्तान से नोने अपना सवाल पेजा है, इनोने करदारी कर रखी है नालकों में और इनकी buying price यह बता रही है, और इनकी buying price यह बता रही है, और नजरिया हमें पता नहीं है, लेकिन काफी range bound movement रही है, और मेरे ख्याल से पिछले एक म पिछले काफी दिनों से Metal as a sector का थोड़ा अंदर परफॉर्म कर रहा है बट अगर नजरिया अगर लंबी आउदी का है तो अभी भी नैलको का जो चार्ट स्ट्रक्चर है अभी भी काफी स्टॉंग है इसका जो बजेट डे का लो था वो करीबन 153 का है तो जब तक ये लेवल और जो इसकी 200-day exponential moving average है वो करीबन 159 के करीबन है तो मेरे इसाब से ये stock अभी दीरे-दीरे एक जो long-term support है उसके करीबन trade कर रहा है बट इनका अगर लंबी नवदी का नजरिया है तो मुझे लग रहा है कि stock में अभी भी कोई panic जैसा है नहीं एक positional stop loss इनको रखना पड़े तो ये है सला नालको पर आपके लिए एक और सवाल लेते हैं वाटसैप पर ही आया है महराश्ट्र से रोहित जी का और इन्होंने एनमडीसी पर सवाल पूछा हुआ है 500 shares है 220 की खरीद है इंकी हाल-फ्लाल की खरीद मालूम पढ़ रही है एनमडीसी पर सुमित क्या सला देगे एनमडीसी में भी अभी रीसेंटली काफी एच्छा एक फॉल आया हुआ था एक इंपोर्टन्ट सपोर्ट था जो पचास और सौ दिन का मूविंग एवरे था 240 तो 240 के नीच यहां पर प्रॉफिट बुकिंग का आप दौर देखेंगे लेकिन रीसेंटली अगर है तो फिर 195 तक भी स्टॉप का फॉल आ सकता है तो आप यहां पर वेट कीजिए अगर 240 क्रॉफ हो रहा है तो न्यू अपसाइट अधरवाइस 210 के नीचे आप एक्जिट कीजिए यह बेटर एक स्ट्रेटीजी रहेगी तो पर 210 का एक स्टॉप लोस जैसे मान सकते उसके न आज हमें साथ असनेहा सेट जुट चुकी है नमस्का बहुत-बहुत स्वागत है आपका हमें इस खास पेशकर्श में बताइए क्या है आज की आपकी रिकमेंडेशन अगर आप देखें तो अबरॉल मार्केट में थोड़ा सा कंसॉलडेशन जैसा दिख रहा है इसमें से अगर हम टाटा सील यह उतर देखें तो एक अच्छा क्रेक्शन आया है जहां पर काउंटर काफी दिनों से अपने 200 दे संपल मोवी आपरश के आसपास ट्रेट कर रहा है मुझे दग रहा है क यहां से दिस तरह की ऑप्शन से अक्टिविटी है जहां पर 150 की कॉल में अन्वाइनिंग है और 150 के कुछ में काफी अच्छी राइटिंग आ रहा है जग रहा है कि यहां से थोड़ी सी तेजी आ सकी है तो एक रहा है उसे ब्लॉंग करें तो रुपीज के आसपास यह जी बिलकुल ये थी रिकमेंडेशन से जी की टाटा स्टील पर 152.5 की कॉल है खरीदना है दो रुपए पर इसका लक्ष है 3.7 का स्टॉप लोस दिया गया है 0.9 का अधिकतम मुनाफ़ा देखा जाए तो 9300 नजर आ रहा है और अधिकतम नुकसान भी देखे तो 6000 का दिख बहुत बहुत शुक्रिया आपके इस रिकमेंडेशन के लिए लेकिन फटाफट इक डिस्क्लूजर भी ले लेते हैं क्योंकि एफटनों में ट्रेट करना रिस्की हो सकता है सेवी के स्टेडी के हिसाब से 10 में से अधिकतम 9 लोगों को नुकसान हुआ है तो रिसर्च करके स 16 रुपे 25 पैसे की है कुछ खास मोमेंट नहीं पिछले एक महिने का अगर हम टाइम होराइजन पकड़ कर चले तो लगभग आज के ही प्राइस के आसपास भूंता वह दिखाए दे रहा है स्टॉक अब इनको कितना लंबा रुखना चाहिए और अगर आप रुखने की सलह आदेंगे तो नियो टर माउटलुक में क्या स्टॉप भी रेकमेंट करेंगे इनको देखें यहां पर दोनों चीजे हैं अगर कोई एक शॉट टर्म प्लेयर है तो देखें रीसेंटली स्टॉक ने अपने एक इंपोर्टेंट रिजिस्टंस था जो वीकली में अगर आप अगर फॉर्टीन फिफ्टी का अगर फॉर्टीन फिफ्टी ब्रेक कर रहा है तो फिर आप एक्जिट कीजिए अधरवज यहां पर पूरे चांसे सेंगे काफी अच्छा एक सपोर्ट लिया है दोनों मूविंग अवरेज इसका हंटेड और यही सेम जो लेवल है अगर किस अगर लंबा नजरिया है तो फिर स्टॉप लोजा मेंटेन करेंगे ट्वेल का जो अभी रिसेंट्ली लिस्टिंग हुई थी ग्यारा रुपए पे और उसके बाद जो स्टॉप ने बांस दिया तो तो में लग रहा है कि यह स्टॉप आगे और शमता रखता है तो अगर ल अगे पढ़ते हैं और हमारे साथ अगले दर्शर जुड़े हैं राजस्थान से जितेंडर जितेंडर जी नमस्कार ओके वाट्सएप के जरी सवाल आया है हमें एनिच पीसी आट सो शेर इन्होंने लिया हुआ है 116 पर थोड़ा उपरी लेवल पर ले लिया इन्होंने क्य था और वहीं पर इन्होंने आपर खैदारी कर लिया है सुमिच जी क्या साला होगी आपकी एनेच पीसी पर हाइर लेविल पर एंट्री हुई है अभी बने रहने की सला देंगे इनको और स्टॉप लॉस भी रिकमेंड कीजे देगे बिलकुल आपने जो बात बोली ये एक ट्रिपल टॉप फॉर्मेशन था एक सो सोला पे ही स्टॉप ने रिजेक्शन लिया हुआ था सबसे पहले जो ये रेट आया था वो था फेबररी में अगें सेकंड अटेंप हुआ था थर्ड आप जून को और आप रिसेंटली देखेंगे तो जुलाई के जुलाई के सेकं ने बाउंस किया था तो कल का जो लो रहेगा वो बहुत एक इंपोर्टेंट रहेगा अगर हम टेक्निकल देखें तो पिछले तीन दिन का जो है एक स्टार फॉर्मेशन है जो एक रिवरसल केंडिडेट है तो बिलकुल एक बार यहां पे बने रहने की सला रहेगी का अगर यहां पर बाउंस बैक मिल रहा है तो फिर यहां पर 107 116 जो इनका खरीदवाव है वहां तक स्टॉक एक बार आ सकता है तो फिर आप 92 का एक स्ट्रिक स्टॉप लॉस रखे उपर के तरफ 107 और उसके उपर जाके 116 तक जा सकता है इसमें अच्छी खरीदारी भी है इसे के साथ हमां अगले कॉलर को जोड़ लेते हैं तो हमें साथ औरी साथ से अनंदा जी जुड़ चुके है नमस्कर बताएए क्या है आपका सवाल ठीक है आपने स्टॉक का नम कुन सा पताया नियू इंडिया अशॉरेंस ठीक है और छे मैने का नजरी आपका ये की स्टॉक है एक और स्टॉक है आपका अच्छा ठीक है नियू इंडिया अशॉरेंस को देख लेते हैं यहां पर 279 के भाव से खरीदा है तेजस जी आपके पास आना चाहूंगा नियू इंडिया अशॉरेंस 279 के भाव से खरीदा है वहां से देखे तो करीबन आठ नों प्रतिशत नीचे गिर चुका है आज अ 233 से अच्छी खरीदारी करीवसल भी नजर आया था तो क्या यहां पर एक अच्छा रिवसल कंटिन्यू होता हूं नजर आ सकता है क्योंकि आज अच्छी खरीदारी अल्रीडी होती हुई नजर आ रही है देखे यह जो स्टॉक है इसमें एक अच्छा खासा करेक्शन आ गया है और जो स्टॉक है उसकी लंबी अवदी की जो मूविंग अवरेज है 200 डे मूविंग अवरेज है उसके करीबन से सपोर्ट लेके तोड़ोई स्ट्रेंड दिखा रहा है इमीजेट बेसिस पर इसका जो रेजिस्टन्स बैटर है वो करीबन 272 के करीबने अगर वो सरपास करता है तो स्टॉक तीन सो तक भी जा सकता है क्योंकि इनका नजरिया लंबी अवधी का है तो मैं एक स्टॉप लॉस सजेस्ट करूँगा जो है करीबन 227 का वो 227 के स्टॉप लॉस से होल्ड कर सकते है इसमें पहला लक्षे रहेगा 272 का और वो अगर सरपास करता है तो ये स्टॉप 300 तक भी जा सकता है ये तो स्टॉप लॉस के साथ रुके रहें 300 तक के लविल्स को भी पार कर सकता है वाट्साप के जड़िये नितेश रादव का सवाल लेंगे और बी एल पर इनका सवाल है सुमित और क्लिरली न्यू स्पेस आक्शन जो हमको स्टॉप में भी दिखाए दे रहा है लेकिन इनकी जो बाइंग प्राइस है वो 333 बता रहे हैं 333 रुपे पर इनोंने जो है खरेदारी कर रखी है कितना लंबा व्यू सुमित जी बिल्कुल देखिए 333 का जो इनका एंट्री प्राइस है वो करीबन अल्मोस्ट टॉप है ये लेवल साही थी जुलाइ 1st टु 2nd वीक में और स्टॉक ने वहीं से ही एक प्रॉफिट बुकिंग दिखा था लेकिन अभी भी यहाँ पर बने रहने की सला रहेगी देखिए अगर वीकली में मैं यहाँ पर देखूं तो काफी एच्छा है कि इंपोर्टेंट सपोर्ट है 280 का तो तिल दा टाइम 280 यहाँ पर ब्रेक नहीं हो रहा है तब तक एक बार बने रहने की सला रहेगी लेकिन 80 और 275 का जो दोन है अगर यहाँ पर टेक्निकली ब्रे हो रहा है तो फिर आप डेली टाइम फ्रेम पे दो या तीन महीने के अंदर एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि स्टॉक 360 तक भी जा सकता है तो फिर यहाँ पर एक बर बने रहने की सला रहेगी 210 को अगर क्रॉस करेगा तो 360 तक के लेविल्स भी देखने को मिल सकते हैं रहाजा आपको रुके रहने की सला दी जा रही है और राइट तो यॉर्स टॉक में फिलहाल सवाल जवाब के सिलसले को हम यहीं थाम